इसे के साथ पहले कॉलर जुड़ गए हैं, उनसे बात कर लेते हैं, स्वागत है आपका हालो मैडम माम को सर से बात करने की जी बिलकुल अजय जी आप बात कीजिए, सवाल करिए अपना हमारे तीन सवाल है मैडम लीक कर लीजिए जी, बोलिये हाँ, आप्परेशन कहा हुआ है, नारमल बेटे बेटे-बेटे अपनिक्स का नापरेशन का और दूसरा सवाल मेरे लेट साइट चेस में थोड़ दर्द होता है और पेट में गयल बनती है ठीक है, और कोई सवाल और सब दाका मैंने ओर्डर किया है गोन मोरिंगा कमपनी से तुमरिया है वो उसकी प्रॉब्लम हो तुमने बता है था ना गोन मोरिंगा ले लो और बाप्ची ओर ले रहे हैं जब हम कराते हैं तो इसमें काफी तेज असर दवाएं हमें परिशान करके डालती है उस वक्ते लिए वही दबा बेहतर थी जो आप दे ली लेकिन वह अपने कुछ नुखसानात छोड़कर जाती हमारी बाड़ी पर और जिसको भी ऐसा हो कर एंटिवाइटिक बहुत ज्याद खानी पड़ें कुछ लोग ऑपरेशन के बाद खानी जरूरी है कुछ लोग बुखार में खाते हैं जिल लोगों को भी 15 दिन से ज्यादा दवाएं खाना अलोपैतिक मजबूरी हो तो उन्हें चाहिए कि धनिया का पाउडर बना ले धनिया का पाउडर बना ले दो सो गिर मेथी का पाउडर बना ले इन सब को मिला ले और इसमें आप एक नमक आता है जिसे नमक जैतून कहते हैं नमक जैतून ले और यह धनिया का पाउडर आधा चमच जो आपने बनाया है और जैतून का नमक एक चुटकी या दो चुटकी इसमें मिला के एक चमच में रोज आन सुबह नाश्ते से आदा घंटा पहले और रात को खाने से आदा घंटा पहले खाया करें तो आपकी यह समस्याइं ठीक होना मुम्किन है जार से हैं सुरेंद्र यादव जी स्वागत है आपका अगा जी नमस्कार से रहना हमारे कर अगर हमारे अब अगर कितनी है हमारी हमारी मरत यह हैं इस दोनों को समते इसम पांच साल दस साल से हैं जov थो धिले कि पांच साल दस साल आपने किया ुलाज नहीं किया हूगा मैं जान सकता हूँ और आप अपनी पत्णी के लिए और पत्नी आपके लिए कितना परेशान रहते होंगे मुच्चे अलग पांच-दस साल नहीं चाहिए मुझे आपने सारे इलाज कर लिये मुझे दो तीन महीने चाहिए आपसे सिर्फ और उसके लिए आपको करना क्या है कि दो तीन महीने तक महनत ना करें वजन ना उठाएं पौचा नहीं लगाएं आपकी पत्नी के लिए और आपके लिए हिदायत है और यह वैस्टन ट्वालेट है कुर्सी वाला ट्वालेट लगवाले नहीं है तो लगवाले यह हिदायत हैं अपनी जरुबत कुर्सी वाथरूम में पूरी किया करें दोनों लोग यह बहुत जरूरी है नहीं तो बार बार ठीक होंगे बार बार यही सब हो जागा और एक आता है गौन सियाह, सियाह यानि काला इसे गौन सियाह भी कहते हैं और काला गौन भी कहते हैं लेकिन अब परिशानी ही हो गई कि दुकानदार बहुत बईवान हो गई जिन दुकानों से हम यह चीज़े लेते थे वो सब नकली लखने लगे तो असली लेना आपकी जम्मैदारी है दुकानदार से हम जाके मांगते है गौन सिया तो वो एक गौन देता है काला सा अ उसको एलवा कहते हैं लवा नहीं है ना ढ्राक का गौंद है यह गौंद सिया है जो चमकता नहीं है और दुकानदार जो हमें गौंद देता है वो चमकता यशीशे की तरह तो चमकने वाला नहीं लेना और 100-100 गिराम आप दोनों ले लिजे अपने रोक के लिए और 15-16 रूपे रोज का इलाज है बस आपने लाखों रुपे की दवाईयां खाली होंगी एक गिराम रोजाना खाईए, अदा गिराम सुबह नाश्टे के पस्चाथ, एक गिराम रात को खाने के बाद ये आपको खाना है, पानी से या बगर चर्बी के दूसर से है आप पांच-साथ दिन बस सबर करें, जाद जाद एक महिना इंतजार करें एक महिने में इतना फाइदा होना चाहिए के आपको इत्मिनान आ जाए और तीन-चार महिने में इतना फाइदा के हम दोनों को इत्मिनान आ जाए लेकिन असली लेना आपकी जिम्मेदारी है, आप इसे सेवन करें, दोनों पति-पत्मी का ठीक होना मुम्किन है. अब तीन दीन से प्रोब्लम आरे, पिशाब बिल्कुल बंद हो रहा है जी, उसमें दिक्कतारी पास भी आगी पिशाब में, और और सीबी भी बड़े हो, मेरे को पिशाब में बड़ी प्रोब्लम हो रही है, अभी कल बात की थी आपके, यहां भी उन्होंने के-केर किप बे है, और उसके लिए तो आपको सौनोग्राफिक करानी पड़ेगी शायद, अगर यह जानना है कि पत्री तूट गई या नहीं, और यह जो आप नुस्खा ले रहे हैं, इसमें पानी बहुत पीना है, पानी पिएंगे तो फोर्स से पिशाब आएगा, यानि जब भी यह ले यह तो आपका घरेली नुस्खा है, और जब भी यह आप पिएंगे तो पानी खूब जादा पिएंगे, तीन गिलास पानी पिएंगे, और यह जो आप लेते हैं, पत्थर चट्टा और खशखाश, इसमें लीमू जरूर मिला लिया करें, एक दो तब पिया करें, और जब आपकी जो रुकावट है, यह अवरुद हो रहा है, यह ठीक होना मुम्किन है, बहुत बड़ी पत्री है, धीरे धीरे पाउडर बनके निकलेगी, और कभी भी कोई जरुवत हो, तकलीफ हो, तो दद की दवा, डॉक्टर की दवा आप फौरी तोर पर ले सकते हैं, इसमें पूछने की भी जरुवत नहीं है, धरिदवार से हैं, मनोज जी, स्वागत है आपका, हैलो, जी मैं में बताईए, सवाल कर लीजिए, हाँ, जी मैं धरिदवाद बलोगण से बोल रही हूं, तो कुछ ऐसी बीमारी है, शरीर में किसारा शरीर में सुकरंसी पड़ गई है, और दरन के अंदर है, जो है, खिचाब हो रहा है, एक नसी खड़ी हो गई है, वो उसमें कुछ ठंडा गरम, खटा मिठा खाते हैं, तो उसमें अफर होता है, उम्र कितनी है? उम्र तो है कम से कम 6-6, 6-6, 6-6, 6-6 साल, जी, समझ गया है अब? शरीर में सुकरं आ रही है, कोई नर्व है, जो कि इनकी बहुत जादा सक्त हो जाती है, और नसों में बहुत जादा तकलीफ है, ठीके, अच्छा देखिए, एक आता है, गौन सिया, इसे काला गौन भी कहते है, ये आप खरीद लें असली वाला, देखिए, नकली बहुत मि गया, तो ये आप ले लें, और आधा गिराम सुबह नाश्टे के बाद दूस से लें, और आधा गिराम रात को खाने के बाद, ये आप शुरू करें, पांच-साथ दिन सबर करें, तो आपको फाइदा होना मुम्किन है, बद्रदेश से हैं, रितेश स्वागत हैं आपका, हाँ, दॉक्तर साथ, ये मेरे पापा के लिए सवाल साथ, उनकी एज फिश्टी है, उनकी लिए जैजन का सरका और गौंतिया चल रहा है, तो लेकिन उनको एक डॉलम होती, जो मशूरों में उनको डर्द होता है, बहुत रहेंका, लगए एक गड़ साल से, तो उसके लिए हैं, दर्द तो उस्त है, उनको कमर से लेके पैर में, बीपी शोगर की पल्लम है, अभी हज़ा, चैसाथ दिन होई हैं, अभी तो फाइदा थोड़ा थोड़ा शुरू होगा, और फिकर ना करें, और मसूरों के लिए अगर बल्टी विटामिन्स की कमी है, तो उसका एक मताबिक हैं, तो फिर एक बहुत आसान सा नुस्खा है, देखिए, यह जो पैटरॉल हम डालते हैं अपने स्कूटर में, यह पैटरॉल किसी कौटन में लेके, ऐसे अटने दाट में अपने लगा के मूल इटका ले, दिन में एक बार करना है, यह बस, और दो तीन दिन करना हैं, उनके दाटों का दर्द अच्छा होना मुम्किन है, कैल्सियम का खया लगे हर हफते कैल्सियम और मल्टी विटामिन्स का एक कैपसूल जरूर दिया करें, और जब तक जीवन है जब तक दें, हम ऐसे लोग जिनकी उमर चालिस से ज़्यादा है, पचास हो, साट हो, सतर हो, चालिस के बाद हर शक्स को एक मल्टी विटामिन्स विट कैल्सियम, एक कैपसूल या गोली, जरूर हर हफते खानी चाहिए, बात करते हैं, अगले कॉलर से, स्वागत है आपका, जी, हरवन्श कौर जी, कहां से बात कर रही है, अहां जी, नमस्कार जी, नमस्कार, जी, जन्यवाद, जी बताईए आपको घुटनों में आराम है आपको पूरा आराम आजाए और कोई सवाल हो तो कर लीजे बहुत मुश्किल से कॉल मिलती है बहुत धन्यवाद हमारे साथ देखिए आप जुड़ी रही है आप हमारे लिए बहुत से मानिये हैं हम आपकी बड़ी इज़त करेंगे और और देखिए यही हमारा हमारा मकसद यह है कि हम जो दबा बताएं आदमी वो असली ले उसको प्रियोग करे और अगर वो अपने प् को बता दे कि बएए देखो यह दबा है इतनी सस्ती भी है बहुत आसान भी है लेकिन असली लेना जरूरी है तो आप हमारे साथ जड़ गए हैं देखिए आज से और पूरा इसका पर चार परसार करिए, अपने रिष्टेदारों में, अपने दोस्तों में, अपने परोसियों में, एक आदमी से कम असका म सो लोग होते हैं उसके खांदान में, या उससे ज्यादा, जिसका जैसा बेहर होता है, उसके उतने ही दोस्तों होते हैं, उतना ही रिष्टेदारी होत ताके आपको भगवार ने फाइदा दे दिया उन लोगों को भी फाइदा मिलना चाहिए जो 10-20-20 साल से परिशान है अजबीर है अगले कॉलर स्वागत है आपका आपकी उमर कितनी है मेरी उमर है 30 साल से ठीक है अजबीर यह जिसको भी परिशानी होती है जो कुछ आपने कहा नजला, खांसी, बलगम, चीके, अलरजी, पानी आना, नाक से यह उन लोगों को होती है जो जिन में इम्मूनिटी कम होती है इम्मूनिटी मतलब रोग, पिर्ति, रोधक, शम्ता जिसमें कम होती है ताकत उनको होती है हम इसे कुट मुदाफियत कहते हैं तो जिसको भी ये शक्ति कम होती है उसको बार बार अलर्जी होती है अच्छा इसका युनानी में इलाज है बाकाइदा इलाज भी है बाकाइदा इसके लिए दवाएं भी आती है बहुत सारी और घरे लिए उसका इसमें ये है कि लेकि सपिस्तान एक दवा का नाम है सपिस्त करने इरान के बेर, यहां मिल जाते हैं, आसानी से सुर्ख होते हैं बिलकुल, उन्नाब लीजे 100 ग्राम, सपिस्तान लीजे 100 ग्राम, और अलसी लीजे 100 ग्राम, अलसी तो आप जानते ही हैं, उन्नाब का बेर का बीज निकाल देना, और फिर इसमें आप 100 ग्राम ये तीनों च कहते हैं हिंदी में यह 30 ग्राम लें इनको हुब बारिक पाउडर बनाके एक चमच सुबा एक चमच रात को सुबह को निहार मूँ यानि खाली पेट रात को सोते समय गरम पानी से लें खटी चीजे पांचे महीने के लिए बिल्कुल छोड़ दें जो भी खटी चीज हो नहीं खाएं मैं तो कहता हूं बाहर का खाना भी निखाएं अगर यह आप लगातार लेते हैं तो आपको फाइदा होना मुम्किन है